Hello everyone, welcome back to my kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कच्चे आम का मुरब्बा। इसे कैरी का छुंदा भी बोलते हैं। इसे आप फ्रिज में रख सकते हैं छः महीने तक, ये ख़राब नहीं होता है। और इसे हम पूड़ी, पराठा, थेपला या दाल किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। इसे मैंने दो टाइप से बनाया है, एक जिसे हम व्रत में खा सकते हैं और एक मसालेदार और चटपटा। तो चलिए शुरू करते हैं। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नई हैं तो वीडियो के नीचे जो सब्सक्राइब बटन है उस पर क्लिक कर दें और अब जो बेल बटन आएगा उस पर भी क्लिक कर दें ताकि मेरी न्यू रेसिपीज़ की अपडेट्स आपको मिलती रहें। मैंने यहाँ पे 500 ग्राम कच्चा आम लिया है, इसे हम धो लेंगे अच्छे से और अब हम इसे पील कर लेंगे। पील करने के बाद अब हम इसे ग्रेट करेंगे। तो एकदम मोटा कद्दूकस मैंने यहाँ पे लिया है और इसे हम ग्रेट कर लेंगे। इस तरीके से हम इसे ग्रेट करके तैयार कर लेंगे। अब हम गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे और इसमें ये डाल देंगे कच्चा आम। फ्लेम को हम रखेंगे हाई और इसमें डाल देंगे हम चीनी। तो जितने हमने यहाँ पे कैरी ली है उतनी ही हमें चीनी लेनी है। और चीनी डालने के बाद हम अच्छे से मिक्स करेंगे। बाकी बची हुई चीनी भी मैं इसमें डाल रही हूँ। जब तक चीनी मेल्ट ना हो जाए तब तक हम फ्लेम को हाई रखेंगे और चीनी के मेल्ट होते ही हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसे हम पकाएंगे आठ मिनट तक मीडियम फ्लेम पर। तो ये देखिए चीनी अच्छे से मेल्ट हो गई है। अब हम इसमें डाल देंगे दालचीनी की स्टिक। दालचीनी से इस मुरब्बे में बहुत अच्छी खुशबू आती है, इसके बिना ये मुरब्बा बिल्कुल भी टेस्टी नहीं लगेगा। तो ये दालचीनी की स्टिक भी मैं इसमें डाल दे रही हूँ और इसे हम मिला लेंगे। अब हम इसे पकाएंगे सात से आठ मिनट तक मीडियम फ्लेम पर, जब तक कि चीनी की एक तार की चाशनी ना बन जाए। तो ये देखिए हमें इसे पकाते हुए सात मिनट हो गए हैं। अब हम चाशनी को एक बार चेक कर लेते हैं। तो इस तरीके से फिंगर से हम इसे चेक करेंगे। तो ये देखिए एक तार की चाशनी बन गई है। तो हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। तो ये कैरी का छुंदा बनकर के तैयार है। इसे मैंने दो पार्ट में डिवाइड कर लिया है। एक बाउल में हम बनाएंगे व्रत वाला आम का मुरब्बा और दूसरे बाउल में हम बनाएंगे मसालेदार चटपटा आम का मुरब्बा। तो सबसे पहले हम व्रत वाला आम का मुरब्बा बनाते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है इलायची पाउडर, लौंग और केसर। इन सबको हम इसमें अच्छे से मिला देंगे और ठंडा होने के बाद हम इसे जार में भर करके रख लेंगे। तो इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है। और अब मसालेदार मुरब्बे के लिए इसमें डाला है मैंने नमक और लाल मिर्च, जो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं।
और इन्हें भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और ठंडा होने के बाद इनको एयर टाइट कंटेनर में भरकर रख सकते हैं फ्रिज में। तो ये आम का मुरब्बा बन करके तैयार है। इसे आप व्रत में भी खा सकते हैं और पूड़ी पराठे या थेपले के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.